नमस्कार दोस्तों हार्दिक डिजीटल में आपका फिर से स्वागत है हमेशा की तरह आपके लिए और एक काम का वीडियो लेके आये है जो भी फोटोग्राफी व्योसाई से जुड़ेव है उन सभी के लिए ये काम का वीडियो है तो ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं तो आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको कंटेंट वाकिए में पसंद आता है तो कंटेंट को प्लीज लाइक कीजिए और साथ ही साथ अपने ग्रूपों में शेर कीजिए तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं सीधा वीडियो की और आज आपको दिखाएंगे कि एक कॉमन इश्यू है जो फोटोग्राफर अपने क्लाइन को जब डेटा सिलेक्शन के लिए देते है ओ फोटो सिलेक्शन के लिए देते हैं तो लंबे समय तक होके आता नहीं है और अंत में जाके वह जो पूरा क्लाइंट का जॉब है वह डिस्प्यूट में चला जाता है ना इपैमेंट आता है ना इसञे नीसख्रों आता है यहां पर आपको दिख रहा होगा कि फूटो लॉक सॉफ्वेर है जिस सॉफ्वेर की मदद से आप अपने डीटा को लॉक कर सकते और लॉक करने के बाद अपने क्लाइंट को आप आसानी से दे सकते सिलेक्शन के लिए कर अध़ी तो जैसे भी यहां पर में एक डेमो फोल्डर बनाय हुआ है तो रिइम्ण कर लिए सारतों करके करके कस्टामर को सेलेक्शन के लिए और सिलेक्ट वेस्ञशलेक इससे कोई फरेक नहीं पड़ता है कस्टमर को आप दोगे तो ना ही वो स्क्रीशूर ले पाएगा ना ही वो कॉपी कर पाएगा ना ही वो डिटा अपने कोई भी ड्राइब में लैप्टॉप या डेस्टॉप में सेव कर पाएगा तो देखते है किस तरीके से ये प्रियेट होता है और यहां पर हमें EXE का नाम जो भी आपका सौफ़वेर का नाम यहां पर रेडी होने वाला है तो EXE का नाम देने के लिए पूछ रहे हैं तो हम EXE का नाम यहां पर कुछ देंगे जैसे कि आप अपने अपने और साव्सा만 दे सकते हैं यहांपर हम दहिते हैं डेम के में के तो डेमो फोलडर में ही एक डेमो नाम की अपलेकेशन बन जाएगी और सेव क्लिक किया और यहां पर प्रोसेश सिंग हो जाएगा हूं कर्यक्रीत्ग कंप्लेट होगे आपका जितना भी डेटा है आपका सब्स मान लिजी के 200 क्लिक है 300 है 500 है तो वह क्लिक को आप कंवर्ट करके और एक सब्सक्राइब में कंवर्ट करके एकसी फाइल बनाके वह रेडी कर देगा देखे दोस्तों हम दिखा देते हैं यह डेमो नाम का जो फोल्डर है उसके अंदर यह डेमो नाम की एकसी रेडी हो गया है अगर एकसी की साइज आप देखने जाएंगे तो 2.53 है और अगर ओर ओर डेटा जेखने जाएंगे तो आपका डेटा है कुछ 85-something MB का डेटा है 85 MB का जो डेटा था उसको 2 MB में लॉग कर के convert कर दिया अब lock होने के बाद यह कैसे काम करता है तो आइए चले देखते हैं वह किस तरीक से काम करता है तो यह डेमो नाम का जो एकसी बना है उसको हम open कर देखे हैं देखें दोस्तों यहां पर मुझे फोटो दिख रहा है और नीचे की जो bottom line है वहां पर हमें selection के लिए एक option दिया है जूम के लिए option दिया है और slide show के लिए option दिया है और next करने के लिए option दिया है अगर यह photo मुझे select करना है तो just next इसको मैं select करूँगा यहां फे right hand side हमें दिखाए देगा के कौन सा photo select हुआ है customer को यही preview दिखा देगा कि कौन सा photo उसने select किया है next करते है अगर यह photo select करना है तो ठीक है तो next करते है अगर यह photo select करना है तो हम उसको select कर लेते हैं आख कि यहां परम सेश्ट कर लिया और यह goal उर्ट किया यह फूटो को हमने सिलेक्ट कर लिया ठीक है थीन फूट्टा हमने सिलेक्ट किये और हम सेव इस सिलेक्टिट ओपर क्लिक करते हैं तो टेक्स फाइल जनेरेटेट ऐसा करके आ गया है तो तो हम देखते है किस तरीके से टेक्स फाइल आया है देखे दोस्तो यही फोल्डर में यह सिलेक्टेड इमेज का टेक्स फाइल आ गया है सिंप्ली यह टेक्स फाइल आपको कस्तमर से ही मंगवा लेना है ताकि आगे जाके कोई डिस्प्यूट नहीं रहेगा कि कौन सा फोटो सिलेक्ट हुआ था कौन सा नहीं हुआ था क्योंकि सॉप्वेर के जरी हुआ है तो इसमें गलती की कोई गुंजाइस नहीं है जो कस्तमर आपको बेजेगा वही उसका फाइनल सिलेक्शन होगा तो इस तरीके से सिलेक्शन भी हो जाता है आपके पास सिलेक्शन का पूरा डेटा यह नौटपेड में आ जाता है आप उसको फिल्टर करके कस्तमर का सेलेक्शन फिल्टर करके उसके उपर आल्बम प्रोसेस करके जो अपको खतम कर सकते हो और अपना payment रिसीव कर सकते हो ना ही customer के पास data जाएगा customer के पास जाएगा only application जो उसके लिए कोई काम का नहीं खाली photo देखने के अलावा कोई काम का ये application उसके customer के लिए नहीं रहेगा तो ये software बहुत ही अच्छा है ये software की मज़द से आप फोटो को लॉक करके customer को दे सकते हो और फोटो सिलेक्शन भी इसमें हो जाता है तो इसको कह सकते है फोटो लॉकर या फोटो सिलेक्शन सॉप्वेर तैंक्यू सो मच इस तरीके ही content हम लाते रहते हैं तो वापिस से हम request कर होते हैं हमारी चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर content पसंद आया है तो लाइक कीजिए और साथ ही साथ यही content आप अपने ग्रूपों में शेर कीजिए थेंक्यू सो मच